बिल्कुल बाज़ार जैसे tutti fruity घर में बनाए हैं मैंने। Welcome to Pure Cooking. देख सकते हैं आप ये tutti fruity बिल्कुल बाज़ार जैसे लग रहे हैं और खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी हैं और बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं tutti fruity. इसके लिए मैंने एक Raw Papaya लिया है। ये करीबन 500 ग्राम के जितना Raw Papaya है, क्योंकि हम इसको छीलेंगे तो ये कम हो जाएगा। तो अब हम इसको काट लेंगे, छील के पील कर लेंगे। तो बिल्कुल कच्चा पपीता होना चाहिए, ये ज़रा सा भी पका हुआ नहीं होना चाहिए। अब हम इसके जो बीज है वो निकाल लेंगे और इसका छिलका भी निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये कितना हार्ड है पपाया। तो पपाया से जो tutti fruity बनता है वो बहुत दिनों तक ख़राब नहीं होता, क्योंकि इसमें बिल्कुल मॉइस्चर कम होता है Raw Papaya में। तो बनाने में थोड़ी सी मेहनत लगी है, लेकिन रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा आया है और tutti fruity बहुत ही अच्छे बने हैं, देख सकते हैं आप। तो अब मैं ये सारा छील कर तैयार कर लेती हूँ पपीता पहले। और इसके अंदर जो स्किन होती है उसमें भी हम थोड़ा सा इसे निकाल लेंगे, जो कड़वी स्किन होती है वो हम निकाल लेंगे। और Raw Papaya से ये इसलिए बनाया जाता है क्योंकि इसका अपना कुछ टेस्ट नहीं होता है। तो देखिए ये जो इसके अंदर ये रफ सी सरफेस है, हम इसको भी पील करके निकाल लेंगे। अब ये स्मूथ वाली शाखें हम निकाल के रखते जाएंगे इसी तरीके से। सारा Raw Papaya छिलके मैं तैयार कर दूंगी। तो देखिए अब ये छीलने के बाद में हम इसके पीसेस कट करेंगे। तो मैंने थोड़े से बड़े काटे हैं, लेकिन आप इससे छोटे काटें, जितने मैंने काटे हैं उससे छोटे काटें, क्योंकि मुझे बाद में छोटे पीसेस को फिर काटना पड़ा। तो थोड़ा सा इनका साइज़ का एक साइज़ में बनाने की कोशिश करें इनको, तो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं ये। तो अब सारे क्यूब्स को, सारे पपाया को मैंने क्यूब्स में कट कर लिया है। पानी गर्म करेंगे और पानी में बॉईल कर लेंगे। एक दस मिनट के लिए इसे बॉईल करना है, बस ज़्यादा नहीं। इतना बॉईल करेंगे कि ये ट्रांसपेरेंट से लगने लगे, थोड़े से सॉफ्ट होने चाहिए, पूरे नहीं पकने चाहिए ये। देखिए स्टोव की फ्लेम बंद करके अब छन्नी रख के मैं इन्हें छान रही हूँ। अगर आप गौर से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये ट्रांसपेरेंट से हो गए हैं, लेकिन पूरे गले नहीं हैं। देखिए यहाँ पे मैं आपको बता रही हूँ। तो अब हम इनको शक्कर के शीरे में पकाएंगे। तो करीब 500 ग्राम मैंने शक्कर ली है और एक कप पानी। जितना पपाया है उतनी ही शक्कर लेनी है और बिल्कुल गाढ़ा सा शीरा हमें बनाना है। एक तार का शीरा जो कहते हैं उसको, उतना हमें इसको पका लेना है। अब जब शीरा गाढ़ा होने लगे तो मैंने इसमें Half tea spoon vanilla essence का ऐड किया है। हाफ़ टी स्पून इसलिए ऐड किया है क्योंकि ये सूखने में कम हो जाएगा वनीला का फ्लेवर। और जब ये बिल्कुल गाढ़ा सा हो जाएगा शीरा, तब हम इसमें ये जो हमने पपाया पका के रखा है वो ऐड करेंगे। तो आपने देखा कि मैंने बिल्कुल करेक्ट स्टेज पर इसे निकाला है। अगर आप बहुत ज़्यादा कच्चा रख देंगे तो भी अच्छा नहीं रहेगा, ज़्यादा पका देंगे तो ये बिल्कुल बुरा बुरा हो जाएगा। अब देखिए ये बिल्कुल पक्के जो चाशनी है वो इसमें रिड्यूस हो जाएगी और एक तार की चाशनी बाकी रहेगी, तब तक हम इसको पका लेंगे। अब ये देखिए बिल्कुल सूखने लगा है हमारा शीरा, तो स्टोव की फ्लेम बंद कर देंगे। इसके मैंने पार्ट्स कर लिए हैं, आपको जितने कलर के tutti fruity बनाने हैं उतने कलर के आप पार्ट्स कर लें। तो मैं चार कलर के बना रही हूँ, <coughs> ऑरेंज, येलो, ग्रीन और रेड कलर। आपके पास में जितने कलर अवेलेबल हों आप उतने कलर के ये बना सकते हैं और कलर की क्वांटिटी डिपेंड करेगी आपकी ये कलर के क्वालिटी पे। तो देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। एक बार मिक्स करके इस तरह से देख लें कि कलर आ रहा है या नहीं, तो फिर आपको पता चल जाएगा कि आपको कितना कलर ऐड करना है। अब सारे कलर्स हम मिक्स करके इसे रात भर रखने के लिए छोड़ देंगे। रात में मैंने बनाया है ये, तो रात भर जब हम ये कलर लगा के इस तरह से रख देंगे तो अच्छे से ये tutti fruity पे कलर लग जाएगा। तो ढक कर रख देंगे हम ओवरनाइट ये tutti fruity को। अभी देखिए सुबह हो गई है, देख सकते हैं आप ये tutti fruity पे कलर कितना अच्छा आ गया है। अब हम एक टिश्यू पेपर पे एक प्लेट में ये सारे <coughs> फैला देंगे। तो थोड़ा सा शीरा ज़्यादा लग रहा है, लेकिन बाद में ये कम, कम हो जाएगा, सूख जाएगा धूप में रखेंगे तो। तो एक दिन की धूप आपने इसको लगानी है कम अज़ कम, मैं आगे आपको बताऊंगी। सन ड्राई कर लेना है आपको इसे। इसी तरीके से सारे रख लिए हैं मैंने। टिश्यू पेपर जो है एक्स्ट्रा मॉइस्चर सोख लिया है उसने, तो उसे निकाल कर फेंक के डायरेक्ट रख रही हूँ मैं इसे सनलाइट में। आपने इतना इसको सुखाना है कि इसका आप इस तरह से आप हाथ लगाएंगे तो आपको मॉइस्चर नहीं लगेगा और इस तरह से आवाज़ आएगी। मैं आपको आवाज़ सुना रही हूँ, देखिए आवाज़ सुनिए इसकी। तो इस स्टेज तक हमें सुखाना ज़रूरी है, नहीं तो ये ख़राब हो जाएंगे। तो देख सकते हैं आप बिल्कुल tutti fruity बनके हमारे तैयार हैं। ये देखिए आवाज़ सुन सकते हैं आप इसकी। छोटे कर दिए हैं मैंने इनको साइज़ में। अब हम इसको कवर में रख के रैप करके एक एयर टाइट कंटेनर में रख देंगे तो दो से तीन महीने तक ख़राब नहीं होंगे ये। तो कितने कलरफुल टेस्टी tutti fruity बनकर तैयार है। ये रेसिपी अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Pure Cooking चैनल को।